सब्सक्राइब कर दे।
Hello everyone, welcome back to my YouTube channel science learning academy. मैं हूं आपके एजुकेटर नेहा सैनी। आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूं कुछ MCQs related to Echinodermata. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इकाइनोडर्मेटा से रिलेटेड एमसीक्यूज़। इससे रिलेटेड एमसीक्यूज़ आपके neet exam में प्लस Bsc के एग्ज़ाम में, एमएससी के एंट्रेंस के लिए या पीएचडी के एंट्रेंस के लिए, अगर आप जूलॉजी से पीएचडी करना चाहते हैं तो उसी उन सभी में आपको ये हेल्पफुल रहेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। gate के अंदर भी आपकी जो नॉन कॉर्डेटा और कॉर्डेटा है उससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस आते हैं, यानी कि जूलॉजी के क्वेश्चंस भी आते हैं। अगर आप चाहते हैं तो आप इन क्वेश्चंस को देख करके अपना gate के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन है water vascular system is peculiarity of, यानी कि जो वाटर वैस्कुलर सिस्टम है वो किसके अंदर मेनली पाया जाता है? पोरीफेरा के अंदर, एस्केरिस, मोलस्का या फिर इकाइनोडर्मेटा। सो जो वाटर वैस्कुलर सिस्टम है, ठीक है, वो आपका देखने के लिए मिलता है इकाइनोडर्मेटा के अंदर। ठीक है, तो option number fourth is correct. अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Radial symmetry is found in. Radial symmetry आपको किस में मिलती है? रेडियल सिमेट्री जो आपको देखने के लिए मिलती है वो मिलती है आपके इकाइनोडर्मेटा में, और वो भी आपके स्टारफिश में। ठीक है, यानी कि जो इकाइनोडर्मेटा के जितने भी आपके जंतु हैं उन सभी के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलेगी? रेडियल सिमेट्री देखने के लिए मिलेगी। सो स्टारफिश किसका एग्जाम्पल है? इकाइनोडर्मेटा का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है the term ambulacral has to do with, यानी कि जो टर्म है एम्बुलेकर वो किसके लिए यूज़ की जाती है? सो, जो टर्म एम्बुलेकर है वो हैज़ टू do with किसके साथ यूज़ की जाती है? इसमें ऑप्शन नहीं है, इसमें डी ऑप्शन होना चाहिए था यहाँ पे, ट्यूब फीट। ठीक है, किसके साथ यूज़ की जाती है? ट्यूब फिट के साथ यूज़ की जाती है। ट्यूब फिट के थ्रू ही क्या करते हैं, इकाइनोडर्मेट जो होते हैं वो अपना लोकोमोशन करते हैं। ओके, चलिए, if a star fish happen to have six arms instead of five arms in the generation it is due to, यानी कि इसमें पूछा गया है कि अगर स्टार फिश के पास छः आर्म्स हैं पाँच आर्म्स की जगह, तो ये क्या हुआ है, ये क्या हुआ है स्टार फिश के अंदर? वेरिएशन आया है, म्यूटेशन हुआ है, इवोल्यूशन हुआ है या रीजनरेशन हुआ है? देखो बेसिकली स्टार फिश के अंदर पांच आर्म्स होती हैं, लेकिन अगर छः आर्म आई हैं यानी कि सिक्स आर्म आई हैं, that means इसके अंदर क्या हुआ है, म्यूटेशन हुआ है। Okay, so option number B is correct.
अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Arms, spines and pedicella are absent in. जो आर्म्स होते हैं, स्पाइंस होते हैं और जो पेडिसिला होते हैं वो किसके अंदर एब्सेंट होते हैं? ये सभी क्या हैं आपके इकाइनोडर्मेट्स हैं, ठीक है। अब आपको पता लगाना है कि इकाइनोडर्मेट्स में किसके अंदर क्या होते हैं, ये एब्सेंट रहते हैं। तो बेसिकली अगर आपको याद है sea cucumber, okay, sea cucumber जो होता है उसके अंदर क्या होते हैं, ये कुकुम्बर यानी कि इस तरह की उसकी स्ट्रक्चर होती है और यहाँ पे क्या मिलते हैं, टेंटिकल्स मिलते हैं, ओके। तो इसके अंदर क्या होते हैं आपके आर्म्स, स्पाइंस और पेडिसिलेरा जो होते हैं वो एब्सेंट रहते हैं सी कुकुम्बर के अंदर, ठीक है। तो option number D is correct, okay. अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सी प्लेट और मैट्रिपोलाइट इज फाउंड इन. जो सी प्लेट होती है और जो मैट्रिपोलाइट है वो किसके अंदर पाई जाती है? ऑप्शंस पढ़िए, sea hares, sea lion, sea lemons या फिर स्टारफिश। जो सी प्लेट और जो मैट्रिपोलाइट होती है जिसकी स्ट्रक्चर आप देखते भी होंगे इस तरह की होती है, ठीक है। तो ये किसके अंदर पाई जाती है? ये आपकी पाई जाती है स्टार फिश के अंदर, ठीक है। अब आती है नेक्स्ट पे। सो, इसके अंदर पूछा गया था कि जो आपके सी प्लेट और मेट्रोपोलाइट है वो कहाँ पर पाई जाती है, तो स्टार फिश के अंदर वो पाई जाती है, इस तरह की होती है, ठीक है, इस तरह की। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। In Echinodermata the fertilization is. Echinodermata के अंदर फर्टिलाइजेशन किस तरह का होता है? इकाइनोडर्मेटा के अंदर जो फर्टिलाइजेशन होता है वो एक्सटर्नल रहता है। नेक्स्ट है which one is the larva of starfish, यानी कि कौन सा जो है लार्वा होता है स्टारफिश का, बाइपिनेरिया, न्यूपुलस, ग्लोकिडम या फिर टोकोफोर। टोकोफोर लार्वा जो होता है वो आपके मोलस्का का होता है, ठीक है। तो जो आपका स्टारफिश का लार्वा होता है वो क्या है, Bipinnaria. So option number first is correct. Next है in Echinodermata skeleton is. Echinodermata के अंदर जो स्केलेटन होता है वो किस तरीके का होता है? इकाइनोडर्मेटा का स्केलेटन जो होता है वो कैलकेरियस रहता है, ठीक है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। नेक्स्ट है in starfish stone canal is associated with, यानी कि स्टारफिश के अंदर जो स्टोन कैनाल होती है वो किस चीज़ से आपकी एसोसिएटेड रहती है? स्टारफिश के अंदर जो आपकी स्टोन कैनाल है वो एसोसिएटेड होती है किसके साथ? ऑप्शंस पे को ध्यान से देखिए, blood vascular system, canal system, digestive system या फिर वाटर वैस्कुलर सिस्टम। तो जो स्टोन कैनाल होती है वो वाटर वैस्कुलर सिस्टम से कनेक्टेड होती है, ओके। वाटर जिसमें मैट्रिपोलाइट से ट्यूब फीट तक पूरे ये आठ आपके भाग होते हैं उसके, जिसके थ्रू वो क्या करते हैं, अपने वाटर को ट्रांसपोर्ट करते हैं और लोकोमोशन, एक्सक्रीशन, रिप्रोडक्शन इन सभी में हेल्प करते हैं, ठीक है, जो ट्यूब फीट्स होते हैं। अब आते हैं which phylum is exclusively marine.
सो जो वाटर वेस्कुलर सिस्टम है ये आपका मैट्रिपोलाइट से शुरू होता है और कहाँ पे ख़त्म होता है, ट्यूब फीट पे ख़त्म होता है, ठीक है। और वाटर वेस्कुलर सिस्टम किस किस चीज़ें में हेल्प करता है, लोकोमोशन में, एक्सक्रीशन में, रिप्रोडक्शन में, ठीक है। इन सभी में कौन हेल्प करता है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम जो है वो हेल्प करता है। नेक्स्ट है which phylum is exclusively marine, यानी कि कौन सा फाइलम जो है वो सिर्फ और सिर्फ या ज़्यादातर क्या होता है, मैराइन होता है, वो है आपका इकाइनोडर्मेटा, क्योंकि इकाइनोडर्मेटा जो होते हैं ना तो वो फ्रेश वाटर में मिलेंगे तो बहुत कम है, बहुत कम है, ठीक है, यानी कि ना तो फ्रेश वाटर में मिलते हैं और ना ही आपके स्थलीय जीव होते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ क्या होते हैं, मैराइन होते हैं। So option number first is correct. Next है starfish does not possess, starfish क्या पजेस नहीं करती है, माउथ, एनस, हेड या फिर आर्म्स। स्टारफिश का क्या नहीं होता है, स्टारफिश के पास जो होता है वो हेड नहीं होता है, ठीक है। जो आपकी स्टारफिश है ना तो उसके पास हेड होता है, ना ही उसके पास क्या होगा, ब्रेन होगा, और ना ही एक्सक्रीटरी सिस्टम होगा, ठीक है। हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A animal having unsegmented coelom, एक एनिमल है जिसकी क्या है, अनसेगमेंटेड सिलोम है, सुपरफिशियल रेडियल सिमेट्री है in adult but bilateral symmetry in larva, यानी कि बाइलेटरल सिमेट्री किसमें है, लार्वा के टाइम पे क्या है, बाइलेटरल सिमेट्री है। तो ये जो एनिमल है, ठीक है, वो कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है। देखो ये जो एनिमल है उसकी सिलोम अनसेगमेंटेड है, सुपरफिशियल रेडियल सिमेट्री है एडल्ट के अंदर, और बाइलेटरल सिमेट्री मिल रही है किसमें, आपके लार्वा के अंदर। तो ये किसके अंदर बिलोंग करता है, ये बहुत इजी है, ये आपका बोल बिलोंग करता है इकाइनोडर्मेटा, क्योंकि उसी के अंदर आपकी क्या मिलती है, रेडियल सिमेट्री मिलती है। ओके, अगर क्वेश्चन होता कि बायलेटरल सिमेट्री मिल रही है आपकी एडल्ट में और लार्वा के अंदर कोई भी सिमेट्री नहीं है, तो वो कौन सी आपके फाइलम से बिलोंग करता है, मोलस्का से। ओके, आई होप ये डिफरेंस आपको क्लियर हुआ होगा, क्योंकि जब आप पढ़ोगे मोलस्का के पूरे कैरेक्टरिस्टिक्स और इकाइनोडर्मेटा तो उसमें आपको पता होगा कि जो इकाइनोडर्मेटा है वो रेडियल सिमेट्री रखते हैं एडल्ट में, ठीक है, और लार्वा की स्टेज में रखते हैं बायलेटरल सिमेट्री। लेकिन अगर आपके जो मोलस्का है, मोलस्का के अंदर आपको क्या देखने के लिए मिलता है, आपको मोलस्का के अंदर देखने के लिए मिलेगा बायलेटरल सिमेट्री एडल्ट में, और उसके लार्वा की स्टेज में क्या रहती हैं, कोई भी सिमेट्री नहीं होती है। आपने गैस्ट्रोपोडा का नाम सुना होगा, ठीक है, मोलस्का में गैस्ट्रोपोडा एक क्लास है, उस गैस्ट्रोपोडा का ये स्पेशल फीचर है कि वो उसके अंदर क्या होता है, लार्वा स्टेज के अंदर वो अनसेगमेंटेड हो जाते हैं, ठीक है, उनके अंदर कोई भी सिमेट्री नहीं होती है।
अब आते हैं कुछ फिल इन द ब्लैंक्स पे, ठीक है। सो फर्स्ट है Echinodermata have type of coelom, यानी कि इकाइनोडर्मेटा के पास कौन सी टाइप ऑफ सिलोम होती है? इकाइनोडर्मेटा के पास जो होती है एंटेरोसिलस सिलोम होती है, ठीक है। Sea water enter into ambulacral system through a calcareous plate code, यानी कि पानी का आना, ठीक है, यानी कि सी वाटर का आना एम्बुलकर सिस्टम में कैलकेरियस प्लेट से, उसको हम क्या कहते हैं? याद कीजिए वाटर सिस्टम को, ठीक है। जब स्टार फिश जो होती है, इस सॉरी जो सी वाटर है जब वो कहाँ एंटर करता है, कैलके एम्बुलकर सिस्टम में कैलकेरियस प्लेट के थ्रू एंटर करता है। इस प्लेट को हम क्या बोलते हैं? मैड्रीपोलाइट, मैड्रीपोराइट, ठीक है। फिर है coelom of starfish. Starfish की सिलोम कैसी होती है? ऑब्वियस सी बात है एंटेरोसिलस, क्योंकि सारे इकाइनोडर्मेटा की सिलोम कैसी है? एंटेरोसिलस होती है, ठीक है। अब नेक्स्ट आते हैं adult Echinodermata exhibit. Adult Echinodermata के अंदर आपको कौन सी सिमेट्री देखने के लिए मिलती है? Radial symmetry. ओके, कौन सी सिमेट्री देखने के लिए मिलती है? Radial symmetry. Tube feet are present in, tube feet कहाँ पर पाए जाते हैं? ट्यूब फीट आपके बेसिकली वाटर वेस्कुलर सिस्टम के अंदर मिलते हैं, वाटर वेस्कुलर सिस्टम के अंदर आपको देखने के लिए मिलते हैं। नेक्स्ट है starfish move with the help of. Starfish जो है वो किसकी हेल्प से मूव करती है? ट्यूब फिट की हेल्प से क्या करती है स्टारफिश जो है वो मूव करती है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है the endoskeleton of echinoderm is in the form of, यानी कि जो एंडोस्केलेटन होता है इकाइनोडर्मेटा का वो किसकी फॉर्म में होता है? जो एंडोस्केलेटन है वो डर्मल ओसिकल की फॉर्म में होता है। किसकी फॉर्म में होता है? डर्मल ओसिकल। ओके, फिर है dermal papilla are useful in. Dermal papilla, papilla क्या एक रेस्पिरेटरी ऑर्गन भी है, लेकिन यहाँ पे किसके बारे में पूछा गया है? Dermal papilla are useful in dash लगा के रेस्पिरेशन, यानी कि रेस्पिरेशन के साथ साथ और क्या काम करता है वो? रेस्पिरेशन के साथ साथ वो काम करता है एक्सक्रीशन का। ओके, नेक्स्ट है triploblastic invertebrate animal without brain and excretory organ, यानी कि वो ट्रिप्लोब्लास्टिक इन्वर्टिब्रेट जिसके अंदर क्या नहीं होता, दिमाग नहीं होता है, ब्रेनलेस रहते हैं और ना ही एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है, उनको हम क्या कहते हैं? इकाइनोडर्मेट्स या इकाइनोडर्म्स।
ठीक है, यानी कि इकाइनोडर्मेटा जो फाइलम है उसके अंदर वो क्या होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, बिना ब्रेन के और बिना एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स के होते हैं। ओके, अब नेक्स्ट स्लाइड है the system peculiar to echinoderm is. जो सिस्टम होता है पेक्यूलर का इकाइनोडर्म में वो किस तरह का होता है? The system to echinoderm is water vascular system. ठीक है, पेक्यूलर के लिए क्या होता है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम होता है। सो इसका आंसर क्या हुआ, वाटर वेस्कुलर सिस्टम। नेक्स्ट है the body of starfish is kept clean by. जो स्टारफिश की बॉडी है वो किसके द्वारा साफ रहती है? स्टारफिश की बॉडी बताइए किसके द्वारा साफ रहती होगी? पेडिसिलेरिया के द्वारा। ठीक है, पेडिसिलेरिया के द्वारा क्या रहती है, वो क्लीन रहती है। ठीक है, जो स्टारफिश की बॉडी है जब आप उसकी इमेज देखोगे तो इसके ऊपर क्या होते हैं, पेडिसिलेरिया होते हैं, जो उसको क्या करते हैं, साफ करके रखते हैं। ठीक है, सो लास्ट क्वेश्चन है आपका, सॉरी लास्ट टू लास्ट, कि sea cucumber belong to class. जो सी कुकुम्बर है वो कौन सी क्लास से बिलोंग करता है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, कौन सी क्लास है? होलोथ्यूरोइडिया। ठीक है, होलोथ्यूरोइडिया, कुकुम्बर की तरह, खीरे की तरह इसकी स्ट्रक्चर होती है ऐसी। ओके, और यहाँ पे क्या लगे होते हैं, टेंटिकल्स लगे होते हैं। फिर ये लास्ट क्वेश्चन है आपका, starfish has a system of canal called. यानी कि स्टारफिश के अंदर कौन सा सिस्टम ऑफ कैनाल पाया जाता है? वाटर वेस्कुलर सिस्टम। ये देखिए वाटर वेस्कुलर से कितने ज़्यादा क्वेश्चंस आए हुए हैं। ठीक है, तो आपसे पूछे स्टारफिश के अंदर कौन सा सिस्टम पाया जाता है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम पाया जाता है। अगर आपसे पूछे इकाइनोडर्मेटा के अंदर कौन सा सिस्टम पाया जाता है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम पाया जाता है। ठीक है, कौन सी सिमेट्री होती है, रेडियल सिमेट्री होती है। ओके, तो आप ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो याद कर सकते हैं कि इनके अंदर रेडियल सिमेट्री मिलती है, ये इनके अंदर ब्रेन नहीं होता है। ठीक है, ब्रेन नहीं होता दैट मीन्स हेड भी नहीं है। इसके साथ साथ एक्सक्रीटरी सिस्टम भी क्या रहता है, एब्सेंट रहता है। ओके, और क्या चीज़ें आपने इसमें देखी कि इसके अंदर क्या होता है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम देखने के लिए मिलता है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम। और क्या देखा आपने कि इसके अंदर आपको और क्या देखने के लिए मिलता है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम के साथ साथ आपने एक चीज़ और देखी होगी रीजनरेशन की। इनके अंदर क्या होती है, रीजनरेशन की पावर भी होती है। लेकिन रीजनरेशन कब होगा, जब वो मान लो ये स्टारफिश है, ठीक है, एक सेकेंड, One two three four and five, ठीक है। अब अगर इस स्टार फिश का एक आर्म जो है वो लॉस्ट हो गई है तो उस टाइम पे क्या करेगी, रीजनरेशन पावर के थ्रू दोबारा से इसको रीजनरेट कर लेगी। ओके, और क्या देखा आपने इकाइनोडर्मेटा के अंदर कि इनकी जो सिलोम होती है वो क्या होती है, एंटेरोसिलस होती है। ओके, लोकोमोशन जो करते हैं वो ट्यूब फिट के द्वारा करते हैं, ये चीज़ आपको याद रखनी होगी। और इनकी जो बॉडी होती है वो कैसी होती है, कैलकेरियस होती है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको इकाइनोडर्मेटा के अंदर देखने के लिए मिलते हैं जब आप इसके कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हैं। Okay, so that's all for today. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। I hope you like it. If you like you can like and subscribe to my channel.